What is project report? ये शब्द आप लोगों ने बहुत बार सुना होगा और जिन्होंने ये शब्द सुना नहीं है आज तक, उन्हें इस शब्द के बारे में बहुत सारी बातें, नई बातें आज पता चलने वाली है। What is project report? Project report दो शब्द इसमें है, एक है Project, एक है Report. तो Report मतलब हम जानकारी दे रहे हैं, project report, Project मतलब कुछ नया काम हम कर रहे हैं, उसकी जानकारी हम project report में देते हैं। Project report is actually projections. Projections मतलब भविष्य में जो हम करने वाले हैं, भविष्य में हम जो चाहते हैं, भविष्य में जो हम कर सकते हैं, उसकी जानकारी हम देते हैं एक कागज के ऊपर। तो project report में बहुत सारी चीजें होती है। मैं एक कागज के ऊपर कह रहा हूं, इसका मतलब सिर्फ सिंगल पेज का project report होगा ऐसा नहीं। Project report में मल्टीपल पेजेस हो सकते हैं, बहुत सारी जानकारी हो सकती है। अब project report अलग-अलग टाइप के होते हैं, लेकिन यहां पे हम जिस project report की बात कर रहे हैं वो है फाइनेंशियल प्रोजेक्शंस की बात कर रहे हैं, फाइनेंशियल project report. तो फाइनेंशियल project report मतलब जहां पे हम प्रोजेक्टेड बैलेंस शीट बनाएंगे, projected profit and loss account, projected cash flow statement, projected, इसके साथ में आपका बीईपी हो सकता है, बीईपी मतलब ब्रेक इवन पॉइंट, उसके साथ में प्रोजेक्टेड रीपेमेंट शेड्यूल हो सकता है। तो project report में हम भविष्य की बातें करते हैं कि अगले पांच साल में, अगले दस साल में मेरी बैलेंस शीट किस तरह से रहेगी, मेरा प्रॉफिट एंड लॉस अकाउंट किस तरह से रहेगा, मेरे पास पैसा कितना रहेगा कैश में, मेरे पास इन्वेस्टमेंट कितना रहेगा, ये हम प्रोजेक्शंस करते हैं। तो ये प्रोजेक्शंस क्यों करते हैं हम? प्रोजेक्शंस दो रीजन से किए जाते हैं, दो रीजन से project report बनाया जाता है। पहला रीजन है कि हम खुद के बिजनेस के बारे में हम हमारा प्लानिंग करना चाहते हैं कि अगले पांच साल में हमारा बिजनेस कहां तक पहुंच सकता है, कैसे पहुंच सकता है, अगले दस साल में हमारा बिजनेस कहां तक जा सकता है, इसके लिए प्रोजेक्शंस बनाए जाते हैं। दूसरा जो रीजन है प्रोजेक्शंस का वो ये है कि हम जब लोन अप्लाई करते हैं किसी बैंक या फाइनेंशियल इंस्टीट्यूट्स को, तो वहां पे हम project report सबमिट करते हैं। क्यों? क्योंकि बैंक में अगर आपको लोन के लिए अप्लाई करना है तो वहां पे बिना project report के आपको बिजनेस लोन नहीं मिलेगा। मैं पर्सनल लोन की बात नहीं कर रहा हूं यहां पे, मैं बिजनेस लोन की बात कर रहा हूं। तो बिजनेस लोन अगर आपको चाहिए नया बिजनेस करने के लिए या फिर एग्जिस्टिंग बिजनेस को आगे बढ़ाने के लिए, तो आपको पैसा लगने वाला है। और ये पैसा जब बैंक वाले आपको देंगे तो वहां पे आपको पूछा जाएगा कि आप हमारा पैसा किस तरह से वापस करेंगे, कैसे कैसे वापस करेंगे। तो आप कह सकते हैं कि ठीक है, मैं पांच साल में पैसा लौटा दूंगा, दस साल में लौटा दूंगा। अरे दस साल में अगर आप पैसा लौटाएंगे तो हर साल कितना कितना लौटाएंगे?
तो आपका लोन का अमाउंट मान के चलिए एक करोड़ रुपए है, तो आप कह सकते हैं कि हर साल मैं एक एक करोड़ रुपए, दस दस लाख रुपए लौटाऊंगा। एक करोड़ का टोटल लोन है तो हर साल मैं दस दस लाख रुपए लौटाऊंगा। तो दस दस लाख रुपए लौटाने के लिए आपके पास दस दस लाख रुपए रहेंगे क्या हर साल? आप बोलेंगे हाँ। अरे तो कैसे रहेंगे ये बताओ। आप कितने रुपए का माल बेचेंगे, किसको बेचेंगे, परचेस कहां से करेंगे, आपकी कॉस्ट ऑफ परचेस क्या होगी, आप सैलरी कितनी देंगे, रेंट कितना देंगे, आपके और खर्चे कौन-कौन से होंगे, इनकम टैक्स आप कितना देने वाले हैं। तो सारी चीजों की जानकारी Project Report में बनाई जाती है और ये फाइनेंशियल इंस्टीट्यूट्स को सबमिट की जाती है। और ये जानकारी में बहुत सारी, बहुत सारे पॉइंट्स होते हैं, बहुत सारे एक्सप्लेनेशंस होते हैं, बहुत सारे अजम्पशंस होते हैं जिसके बेसिस पे हम Project Report बनाते हैं। और ये Project Report हमारे लिए भी जरूरी है और बैंक के लिए भी जरूरी है। In most of the cases, it is assumed that project report is prepared for banks only, but primarily please remember project report should be prepared for ourselves. हमें हमारे बिजनेस के बारे में पता होना चाहिए कि आगे हमारा क्या होने वाला है, क्या हम कर सकते हैं। तो ये जानकारी अगर आपके पास में है तो, तो आप <clears throat> अपने टारगेट्स को अचीव जरूर कर सकते हैं। So friends, project report is a set of documents where projections are made and projections are explained. मित्रों, इसी तरह की बहुत सारी बातें हैं जो कि हम हमारी अकाउंटिंग फ्रेंड लेक्चर सीरीज में करते हैं और अकाउंटिंग फ्रेंड लेक्चर सीरीज में ये सारे डिस्कशन डिटेल में होते हैं। एक घंटे का ये सेशन हमारा होता है जिसमें हम लाइव सेशंस लेते हैं और सारी इन तरह की इस तरह की बातों का विश्लेषण करते हैं, चर्चा करते हैं। अगर आप मुझसे जुड़ना चाहते हैं लाइव तो मैंने डिस्क्रिप्शन बॉक्स में एक लिंक दिया है, उस लिंक के ऊपर आप क्लिक करके रजिस्टर कर सकते हैं। You can connect with me live. इसके हमारे 104 सेशंस अभी तक हो चुके हैं। लगातार हम इसे वीकली सेशंस ही कंडक्ट करते हैं। 104 हफ्ते से लगातार हमारी सीरीज शुरू है ये और आगे भी इसी तरह से चलती रहेगी। तो मेरा आप सबसे ये निवेदन है कि आप नीचे डिस्क्रिप्शन बॉक्स में जाइए, वहां पे लिंक के ऊपर क्लिक करके रजिस्टर कीजिए। 104 नए टॉपिक्स के ऊपर हमने डिस्कशन किया है और इसके बाद भी हर बार नया टॉपिक हमारा रहने वाला है। तो मैं चाहूंगा कि आप जरूर रजिस्टर करें और मुझसे लाइव जुड़े। Thank you, have a nice day.